हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। मित्रों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जूनियर असिस्टेंट एग्जाम जो आपका चार जनवरी को प्रस्तावित है, साथ में कंप्यूटर ऑपरेटर का एग्जाम जो आपका दस जनवरी को प्रस्तावित है, जैसा कि आप लोग जानते हैं। पिछले लगभग 20 से 25 दिन होने को हैं, हम लगातार आपको जो है हिंदी और जो है सामान्य अध्ययन से महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत बहुत ही महत्वपूर्ण है प्रोवाइड कर रहे हैं। उसी श्रेणी में आज फिर हम आपके लिए एक क्वेश्चनों का एक प्रश्नों का एक ऐसी सीरीज लेकर के आए हैं जो आपके सामान्य अध्ययन से होगा, जो आपके आगामी आने वाले जूनियर असिस्टेंट एग्जाम और कंप्यूटर ऑपरेटर एग्जाम क्रमशः चार और दस जनवरी को आयोजित होना है, उसके लिए ये बेहद ही इंपॉर्टेंट साबित होंगे। तो मैं आशा करता हूँ आप जो है वीडियो को देखेंगे, समझेंगे भी। हम आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन देखेंगे आज कौन कौन से क्वेश्चन आप लोगों के लिए हैं जो सामान्य अध्ययन से हैं, सामान्य ज्ञान से हैं। लेकिन उससे पहले चाहेंगे चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकॉन की घंटी भी प्रेस कर लिए ताकि वीडियो का सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके मोबाइल हैंडसेट पर पहुंच सके। ओके, तो चलिए बढ़ते हैं, हम देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन आज के इस वीडियो के अंतर्गत आपको प्राप्त होने वाले हैं। एक एक क्वेश्चन का पूरा पूरा सॉल्यूशन लिया जाएगा हम और आप मिलकर के। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। अच्छा हाँ, आपको और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों की सीरीज अगर चाहिए तो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया गया है, वहाँ से जा कर के आप तमाम प्रैक्टिस सेट हिंदी के और सामान्य अध्ययन के जो है वहाँ पर अवेलेबल हैं, वहाँ से आप क्लिक करिए और सीधे और भी वहाँ से ज़्यादा मात्रा में आप वीडियो जो है देख सकते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन की तरफ। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है। अगर आपको डेली करेंट अफ़ेयर्स के क्वेश्चन, जी हाँ डेली करेंट अफ़ेयर्स के क्वेश्चन और उत्तर प्रदेश जीके के क्वेश्चन देखने हैं तो आपको जो है ज़्यादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे दिया गया है KHABRI APP का। KHABRI APP पर आप जाइए, एक नया ऐप है, उसको आप डाउनलोड करिए अपने मोबाइल हैंडसेट पर। ये प्ले स्टोर पर भी अवेलेबल है KHABRI APP, उसको आप जो है डाउनलोड करिए। वहाँ पर जा कर के Rahul WiFi study सर्च करिए और चैनल को फॉलो करिए। और डेली करंट अफेयर सुबह सात बजे और शाम को सात बजे उत्तर प्रदेश जीके के क्वेश्चन आप लोगों के लिए वहाँ पर अवेलेबल होगा, है ना। तो चलिए पहला क्वेश्चन क्या है सामान्य ज्ञान से आप यहाँ से देख सकते हैं। निम्नलिखित में से किस पदाधिकारी को संसद के सदस्य हो, ना होने पर भी उसे संबोधित करने का अधिकार है, है ना। निम्नलिखित में से किस पदाधिकारी को संसद के सदस्य नहीं होने पर, संसद के सदस्य होने पर मतलब यहाँ पर राज्यसभा या लोकसभा दोनों से है, नहीं होने पर भी संबोधित करने का अधिकार है, तो वो कौन है? चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है।
पहला ऑप्शन है भारत के मुख्य न्यायमूर्ति, दूसरा ऑप्शन है अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, तीसरा है सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया और चौथा नंबर है भारत के मुख्य निर्वाचन आयुक्त। तो इसमें से कौन से हो गए फ्रेंड्स, ये आप लोग बताइए। तो कौन होगा ये? अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, है ना। अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया संसद की कार्रवाई में भाग लेने का अधिकार है, लेकिन इनको वोट करने का अधिकार नहीं है। संसद में भाग लेने का अधिकार है, लेकिन वोट करने का अधिकार नहीं है। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय में हर वैसे मामले में जिसमें भारत सरकार संबंधित होती है, उसमें वही भारत सरकार का प्रतिनिधित्व करता है। कौन करता है? Attorney general of India Bharat सरकार का प्रतिनिधित्व करता है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, आ चुका है। अमेरिका अमेरिका स्वतंत्रता की घोषणा किसके सिद्धांतों पर आधारित थी? सन 1776 में जैसा कि आप लोग जानते हैं, अमेरिका के स्वतंत्रता संग्राम को लेकर के जो है छिड़ा था मामला, और अमेरिका स्वतंत्रता की घोषणा किसके सिद्धांतों पर आधारित थी यह आपको बताना है। तो किसके सिद्धांतों पर आधारित थी? चार ऑप्शन है, आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर है। तो किस आधार पर? नैसर्गिक अधिकार पर, है ना। ऑप्शन नंबर चार राइट है। क्या? नैसर्गिक अधिकार पर, है ना। अमेरिकी आज़ाद का जो घोषणा पत्र था वो थॉमस जेफरसन द्वारा तैयार किया गया था। किसके? थॉमस जेफरसन द्वारा तैयार किया गया था, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब अगला क्वेश्चन क्या आपकी स्क्रीन पर है? किस टैक्स को, है ना, किस टैक्स को सन उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में छोटे रूप में लागू करने के बहुत समय बाद संवैधानिक दर्जा दिया गया, है ना। किस टैक्स को 1994-95 में छोटे रूप में लागू करने के बहुत समय के बाद संवैधानिक दर्जा दिया गया? तो किस टैक्स को दिया गया, सोचिए और बताइए। तत्कालीन प्रधानमंत्री चौरानवे पंचानवे श्री मनमोहन डॉक्टर मनमोहन सिंह जी थे उस समय वित्त मंत्री भारत सरकार। केंद्रीय मंत्री उस समय कौन था? वित्त मंत्री थे डॉक्टर मनमोहन सिंह जी, है ना। सन उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे के अपने पहले बजट भाषण में सर्विस टैक्स की नई अवधारणा शुरू की गई थी वित्त मंत्री तत्कालिक डॉक्टर मनमोहन सिंह जी के द्वारा, है ना। क्या? सेवाओं पर कर, है ना, दो उन्नीस सौ चौरानवे पंचानवे में। और वित्त अधिनियम 2003 के अध्याय में अब ये संवैधानिक दर्जा इसे दे दिया गया कि इसके सर्विस टैक्स को, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। खलीफा से प्रतिष्ठापन, खलीफा से प्रतिष्ठापन पत्र मांगने और प्राप्त करने वाला प्रथम सुल्तान कौन था?
खलीफा से, है ना। जैसे बादशाह आपने पता पढ़ा होगा, अगर बाबर से संबंधित है, वैसे खलीफा जो है प्रतिष्ठापन जो ये पत्र मांगने और प्राप्त करने वाला प्रथम सुल्तान कौन था? चार स्क्रीन पर है, इल्तुतमिश था, बलबन था, फिरोज तुगलक थे या फिर अलाउद्दीन खिलजी। देखिए और बताइए खलीफा किस व्यक्ति से जुड़ा हुआ शब्द है ये? तो कौन? इल्तुतमिश, है ना। सल्तनत काल का प्रथम सुल्तान कौन था? इल्तुतमिश, जो दिल्ली की राजगद्दी पर बैठा था। कौन? इल्तुतमिश। ऑप्शन नंबर एक इज द राइट आंसर. कब? सन उन्नीस सॉरी बारह सौ उनतीस में अबू खलीफा से अलंकरण का पत्र प्राप्त किया था कौन? इल्तुतमिश ने, है ना। चलिए आगे देख लेते हैं क्वेश्चन। तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले बौद्ध भिक्षु कौन थे? तिब्बत तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार करने वाले बौद्ध भिक्षु कौन थे? तो कौन थे वो? चार ऑप्शन है, नागार्जुन, आनंद, आसंग या फिर पद्म संभव। कौन था तो? चार नंबर पद्म संभव, है ना, पद्म संभव। तिब्बती बौद्ध धर्म के इतिहास के महत्वपूर्ण अध्यायों में आठवीं शताब्दी में, है ना, बौद्ध मुनि पद्म संभव का आगमन शामिल है और इन्होंने ही तिब्बत में बौद्ध धर्म को क्या प्रचार प्रसार किया। चलिए अगला क्वेश्चन। सन उन्नीस सौ सैंतीस में देसी भाषा के माध्यम से बुनियादी शिक्षा, है ना, बुनियादी शिक्षा देने के गांधी जी के प्रस्ताव का समर्थन करने के लिए शिक्षा सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था, है ना? उन्नीस सौ सैंतीस में देसी भाषा के माध्यम से, है ना, देसी भाषा के माध्यम से बुनियादी शिक्षा देने के गांधी जी के प्रस्ताव का समर्थन करने वाला शिक्षा जो कॉन्फ्रेंस हुआ था, एजुकेशन कॉन्फ्रेंस, कहाँ पर आयोजित किया गया था, ये आपको बताना है सन उन्नीस सौ सैंतीस में, है ना। तो ये कहाँ पर हुआ था? वर्धा में, है ना, वर्धा में हुआ था। इकतीस जुलाई सन उन्नीस सौ सैंतीस को महात्मा गांधी जी के द्वारा हरिजन में एक लेख लिखा, जिसके आधार पर अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस में एक अखिल भारतीय राष्ट्रीय शिक्षा सम्मेलन का आयोजन किया गया था। कहाँ पर? वर्धा में। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं हम लोग। अब क्वेश्चन यहाँ से है, गांधी जी का नमक सत्याग्रह किस आंदोलन का हिस्सा था? गांधी जी का नमक सत्याग्रह किस आंदोलन का हिस्सा था? तो आप लोगों को पता होगा किस आंदोलन का, वो सविनय अवज्ञा आंदोलन, है ना। चार नंबर सविनय अवज्ञा आंदोलन। 12 मार्च आपको याद होगा, 12 मार्च सन 1930 को दांडी यात्रा से सविनय अवज्ञा आंदोलन का हिस्सा था। नमक सत्याग्रह औपनिवेशिक भारत में ब्रिटिश नामक एक एकाधिकार के खिलाफ ये धरना पर जो है आंदोलन था महात्मा गांधी जी के द्वारा, है ना। और 6 अप्रैल सन 1930 को सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुभारंभ किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन, कुछ आपके अर्थशास्त्र से क्वेश्चन है, क्योंकि एग्जाम में आपके अर्थशास्त्र से भी क्वेश्चन पूछे जाने वाले हैं, तो अर्थशास्त्र का भी अभ्यास कर लेना थोड़ा ज़रूरी है। हर परीक्षा में लगभग आपके सामान्य अध्ययन से दो से तीन क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं, आपको इकोनॉमिक्स से आपको पता होगा। चलिए तो क्वेश्चन हमारा इकोनॉमिक्स से आपके स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं। स्फीति से यानी इन्फ्लेशन से, स्फीति से संबद्ध गतिरोध एक ऐसी स्थिति है जिसका अभिलक्षण है। उसका अभिलक्षण क्या है स्फीति का, वो आपको बताना है। मैं आपको इसमें जो है ऑप्शन का भी थोड़ा बोल देता हूँ, देख सकते हैं आप। फर्स्ट नंबर, स्फीति से जो संबंध गतिरोध है उसका अभिलक्षण आपको बताना है। रोजगार में गतिरोध और अपस्फीति, अपस्फीति और बेरोजगारी बढ़ना, मुद्रास्फीति और रोजगार बढ़ना, या फिर मुद्रास्फीति और बेरोजगारी बढ़ना। तो इन्फ्लेशन का क्या लक्षण है, एक गतिरोध क्या है, ये आपको बताना है। तो क्या होगा, मुद्रास्फीति और बेरोजगारी बढ़ना। क्या मुद्रास्फीति होना और बेरोजगारी बढ़ना, स्फीति के संबंध में जो गतिरोध है अब उसका अभिलक्षण ये आपको पता होगा। अर्थशास्त्र में अंग्रेजी शब्द क्या, स्टैगफ्लेशन, हम किस स्थिति को कहते हैं, उस स्थिति को कहते हैं जब मुद्रास्फीति की दर, है ना, जब मुद्रास्फीति की दर और बेरोजगारी दर दोनों ही उच्च रहें, है ना, तब क्या होता है, वो स्थिति से संबंधित होता है, उसका एक गतिरोध है। उसी को अभिलक्षण को हम लोग को यहाँ बताना है, मुद्रास्फीति और बेरोजगारी उच्च दर पे होती है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, इकोनॉमिक्स से ही है, आवश्यकताओं की मांग कैसे होती है, आवश्यकताओं की मांग कैसी होती है ये आपको बताना है। तो क्या होती है, पूरी तरह से आलोचनीय होती है। क्या पूरी तरह से आलोचनीय होती है। जिस चीज़ की एक संभव देख लिया जाए सामान्य तौर पर, अगर हमें किसी चीज़ की आवश्यकता होती है तो उसके लिए हम कुछ भी देने के तैयार होते हैं, है ना। तो जो आवश्यकताओं की मांग होती है क्या होती है, पूरी तरीके से आलोचनीय होती है। लोचमान अगर बात कर लेते हैं हम, लोचमान लोचहीन मांग का अर्थ क्या है, तो अगर मूल्य परिवर्तन से, है ना, मूल्य परिवर्तन से मात्रा की मांग में, मूल्य परिवर्तन से मात्रा की मांग में ज़्यादा बदलाव नहीं होगा। जो वस्तु जितनी ही आवश्यक होती है उसकी लोच उतनी ही कम होती है, है ना। हम, हमारी आवश्यकता जितनी ज़्यादा होती है उसको हम लेने के लिए किसी भी हद तक जाते हैं, है ना। या, या कहा जा सकता है कि हम आलोचनीय होती है, हमारी आवश्यकताओं की जो मांग होती है या आलोचनीय होती है। तो ऑप्शन नंबर दो यहाँ पर क्या आपका सही हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन, किसी देश का, है ना, किसी देश का भुगतान शेष साम्य अवस्था में कब होता है, यानी बैलेंस में कब होता है किसी देश का भुगतान शेष, ये आपको बताना है कब होता है। चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पर हैं, मैं इसको बोल भी देता हूँ। फर्स्ट नंबर क्या है, आप ध्यान दीजिएगा, भुगतान शेष साम्य अवस्था में, है ना, जब घरेलू मुद्रा की मांग, जब घरेलू मुद्रा की मांग और आपूर्ति भी सर्वाधिक होती है। ध्यान दीजिएगा। दूसरा नंबर है जब घरेलू मुद्रा की मांग उसकी आपूर्ति के बराबर होती है, या फिर जब घरेलू मुद्रा की मांग सर्वाधिक होती है, या फिर जब घरेलू मुद्रा की मांग सबसे कम होती है। तो क्या होगा? दो नंबर, जब घरेलू मुद्रा की मांग उसकी आपूर्ति के बराबर होती है, है ना, जब घरेलू मुद्रा की मांग उसकी आपूर्ति के बराबर होती है तो किस, जो भुगतान शेष साम्य अवस्था में होता है, इक्वल होता है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, ये भी आपका इकोनॉमिक्स से ही क्वेश्चन है। मूल्यवर्धित, यानी जैसा आप जानते हैं value added tax, value added tax जैसा कि आप लोग जानते हैं, जितने भी लगभग सत्रह अठारह इनडायरेक्ट टैक्सेस थे सबको मिला करके जो है अब क्या लग चुका है, जीएसटी, जो एक जुलाई दो हज़ार सत्रह से अप्लाई है पूरे भारतवर्ष में, आपको पता होगा। यानी मूल्यवर्धित जो इसमें हमारा क्वेश्चन है कि मूल्यवर्धित का अर्थ किसके मूल्य से है, है ना, जो मूल्यवर्धित का अर्थ किसके मूल्य से है, इसके संबंध में आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पर हैं, देखिए, सोचिए और बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। क्या होगा? माल और सेवाओं पर मध्यवर्ती माल, है ना, माल और सेवाओं एवं मध्यवर्ती माल पर मूल्यवर्धित कर का मतलब है। चलिए अगला क्वेश्चन जो है यहाँ से देख सकते हैं, जीएनपी, है ना, जीएनपी और एनएनपी के बीच अंतर किसके बराबर होता है? जीएनपी क्या? ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट, है ना, जीएनपी मतलब क्या? ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट। और वहीं एनएनपी की बात कर लिया क्या होता है? एनएनपी नेट नेशनल प्रोडक्ट, है ना, नेट नेशनल प्रोडक्ट। अब इन भी दोनों के बीच में क्या अंतर होती है, तो हम अगर देख लें जीएनपी लिख लें और एनएनपी अगर लिख लें तो आप देख सकते हैं ग्रॉस और नेशनल। अब ग्रॉस और नेशनल में किस चीज़ को लेकर डिफरेंस होता है आपको पता होना चाहिए। किसको? मूल ह्रास को। ग्रॉस में मूल ह्रास जुड़ा होता है, जबकि आपको जो नेट में होता है उसमें मूल ह्रास को माइनस कर दिया जाता है। तो क्या अंतर होगा वहां पर? डिप्रिसिएशन, है ना, डिप्रिसिएशन यानी मूल्य ह्रास को लेकर के जो जीएनपी और एनएनपी में अंतर होता है वो मूल्य ह्रास। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, आगे स्क्रीन पर आप देख सकते हैं।
अब ये आपके यहाँ से देख सकते हैं, यह कौन निर्णय करता है कि अमुक विधेयक धन विधेयक है, है ना? यह कौन निर्णय करता है कि अमुक विधेयक धन विधेयक है? तो कौन करता है? चार ऑप्शन आपके समक्ष हैं, सोचिए, देखिए और बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर क्या होगा? लोकसभा अध्यक्ष, है ना। 110 आपको पता होना चाहिए, बजट हमारा जो संविधान के किस धारा में, सेक्शन में आता है, 112 यानी 112। और बजट अगर बात किया जाए तो हमारे पूरे संविधान में कहीं बजट का कहीं भी कोई जिक्र नहीं है, है ना। एनुअल जो स्टेटमेंट होता है उसको हम लोग 112 के तहत कहते हैं। वहाँ बजट शब्द एक जो है बोलचाल की भाषा में बजट शब्द यूज किया जाता है, लेकिन संविधान में कहीं बजट शब्द का कहीं किसी प्रकार की कोई जिक्र नहीं है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं? वार्षिक वित्तीय विवरण, है ना, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बोला जाता है। तो क्या होगा, कोई विधेयक धन विधेयक है कि नहीं है, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष, है ना, लोकसभा अध्यक्ष। अच्छा, वर्तमान में लोकसभा अध्यक्ष कौन है आपको पता होना चाहिए। तो कौन है? ओम बिरला, है ना। ओम बिरला जो है वर्तमान में हमारे लोकसभा अध्यक्ष हैं। और ये किस संसदीय निर्वाचन क्षेत्र से निर्वाचित हैं? तो राजस्थान के कोटा शहर से। कोटा से ये जो है निर्वाचित हैं, संसद सदस्य हैं लोकसभा, और वर्तमान में हमारे लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन आ चुका है आपकी स्क्रीन पर, देख सकते हैं आप। अब हम कुछ भौगोलिक के बारे में, है ना, कुछ ज्योग्राफी के बारे में क्वेश्चन है ये, आपको पता होना चाहिए। आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में सामान्य अध्ययन की अगर बात किया जाए तो ज्योग्राफी के क्वेश्चन आपको जरूर मिलते हैं। खासकर अगर ये उत्तर प्रदेश लेवल का यानी स्टेट लेवल का एग्जाम है तो उत्तर प्रदेश से भी जीके जो है ज्योग्राफी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, तो इसको भी थोड़ा देख लेना जरूरी होता है, इसका भी अभ्यास कर लेना जरूरी होता है, है ना। तो यहाँ से आप देख सकते हैं, निक्षालन और ऑक्सीकरण द्वारा निर्मित मृदा कौन सी होती है? निक्षालन और ऑक्सीकरण द्वारा निर्मित मृदा मृदा कौन सी होती है? तो चार आपके स्क्रीन पर हैं, काली मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, लाल मिट्टी या फिर पहाड़ी मिट्टी। ऑक्सीकरण और निक्षालन द्वारा निर्मित मृदा तो कौन सी होती है फ्रेंड्स? देखिए, सोचिए और बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। तो वो लेटेराइट होती है। क्या? लेटेराइट, है ना, ऑप्शन नंबर दो। इसे हम मखरला नाम के नाम से जानते हैं। अगला क्वेश्चन, कौन सा जल डमरू मध्य मानी स्टेट ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को अलग करता है? तो कौन सा स्टेट ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को अलग करता है? चार हैं। पाक आपको पता होना चाहिए, पाक जो है स्टेट किसको अलग करता है? भारत और श्रीलंका को, है ना। लेकिन हमारा क्वेश्चन क्या है, ऑस्ट्रेलिया और तस्मानिया को कौन सा स्टेट अलग करता है, ये आपको बताना है।
तो कौन अलग करता है? बास, है ना, बास। ये जो ऑप्शन नंबर एक है ये आपका सही है। बास स्टेट ऑस्ट्रेलियाई महाद्वीप दक्षिण विक्टोरिया राज्य को विशेष तौर पर तस्मानिया से क्या अलग करता है, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन, ये विविध यानी आप देख सकते हैं कुछ क्वेश्चन आपके स्पोर्ट्स से भी पूछे जाते हैं, गेम से भी पूछे जाते हैं। उसी श्रेणी में ये क्वेश्चन है आपका आ क्रिकेटिंग लाइफ, है ना। एक क्रिकेटिंग लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? एक क्रिकेटिंग लाइफ जो पुस्तक के लेखक हैं वो कौन है? सुनील गवास्कर, है ना, सुनील गवास्कर है इसके लेखक। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। यहां से किस देश में तीन यानी प्रशासनिक, विधायी और न्यायिक राजधानियां हैं? आपको पता होना चाहिए किस देश में प्रशासनिक, विधायी और न्यायिक राजधानियां होती हैं। तो किसमें आपको पता होगा क्या? दक्षिण अफ्रीका। दक्षिण अफ्रीका में तीन राजधानियां हैं, प्रशासनिक, विधायी और न्यायिक, है ना। अब ये है कहाँ कहाँ पर, ये भी जानना जरूरी है आप लोगों के लिए। तो दक्षिण अफ्रीका ने अपने सरकारी सत्ता केंद्र को तीन राजधानियों के बीच विभाजित किया है ना। प्रिटोरिया में क्या है? कार्यपालिका की राजधानी है। प्रिटोरिया में क्या है? कार्यपालिका की राजधानी है। और ब्लोमफॉन्टेन, है ना, ब्लोमफॉन्टेन में क्या है? न्यायिक राजधानी है। और केपटाउन, जैसा कि हम लोग जानते हैं केपटाउन, केपटाउन क्या है? विधायी की राजधानी है, है ना। चलिए अब अगला क्वेश्चन, अफ्रीका के कितने देश पेट्रोलियम निर्यातक देश संगठन ओपेक के सदस्य हैं? ओपेक, अफ्रीका के कितने देश पेट्रोलियम निर्यातक देश संगठन ओपेक के सदस्य हैं, ये आपको जानना जरूरी है। क्वेश्चन थोड़ा देख सकते हैं आप, अलग है। ओपेक में अगर बात किया जाए तो कुल 12 सदस्य हैं। कितने? ओपेक में कुल 12। Oil oil petroleum export countries, है ना, oil oil petroleum export country जो है टोटल कितनी संख्या उनकी ओपेक की? 12 सदस्य हैं, जिनमें से 4 अफ्रीका से हैं। अब वो कौन कौन से हैं, अब आपकी ये भी जानना जरूरी है। 4 अफ्रीकी देश, तो वो नाइजीरिया है, अल्जीरिया है, अंगोला और लीबिया है। नाइजीरिया, अल्जीरिया, अंगोला और लीबिया, यानी 4 देश हैं जो अफ्रीका महाद्वीप के ओपेक से सदस्य देश हैं। अगला क्वेश्चन ब्लैंक है, इसको आपको फिल करना है। वाराणसी के विश्वनाथ मंदिर का निर्माण ब्लैंक द्वारा किया गया था। तो किसके द्वारा किया गया था वाराणसी के विश्व मंदिर, विश्वनाथ मंदिर का निर्माण? और इस विश्वनाथ मंदिर पर आप जैसा कि जानते होंगे, इस पर जो है कई बार जो है विदेशी ताकतों के द्वारा जो है हमला भी किया गया विश्वनाथ मंदिर पर। और इसका निर्माण किसके द्वारा किया गया था ये आपको खैर बताना है इस क्वेश्चन में। तो किसके द्वारा किया गया था फ्रेंड? रानी अहिल्याबाई, रानी अहिल्याबाई के द्वारा विश्वनाथ मंदिर वाराणसी का निर्माण किया गया था। सन 1780 में इंदौर की मराठा शासक अहिल्याबाई होलकर द्वारा जो है दोबारा बनाया गया था क्या? विश्वनाथ मंदिर, है ना।
चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन यहाँ से आप देख सकते हैं, विश्व में सबसे बड़ी, विश्व में सबसे बड़ी मूंगा चट्टान किस तट के निकट पाई जाती है? विश्व में सबसे बड़ी मूंगा चट्टान किस तट के निकट पाई जाती है? तो किस तट के निकट पाई जाती है ये आपको बताना है। आपके स्क्रीन पर देख सकते हैं, चार ऑप्शन है। कौन कौन से? ब्राज़ील है, ऑस्ट्रेलिया है, लंका है, क्यूबा है, है ना। चार ऑप्शन है, इसको देखिए और बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा, किसके निकट ये पाई जाती है मूंगा चट्टान, है ना। तो मूंगा चट्टान किसके नज़दीक पाई जाती है? ये आपका ऑप्शन क्या होगा सही? ब्राजील, है ना, ब्राजील। राइट आंसर एक। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत का निम्नलिखित में से कौन सा विश्व धरोहर स्थल मध्य प्रदेश में नहीं है? भारत का कौन सा जो है विश्व धरोहर स्थल मध्य प्रदेश में नहीं है, ये आपको बताना है। तो कौन सा नहीं है फ्रेंड, देखिए और बताइए। क्या खजुराहो का मंदिर ये मध्य प्रदेश में है, ये भी यूएन के लिस्ट में है। सूर्य मंदिर कोणार्क ये भी यूएन के लिस्ट में है। सांची स्तूप एमपी ये भी जो है यूएन की लिस्ट में है, यानी कहा जाए विश्व धरोहर के। अब ये जो यहाँ से देख सकते हैं भीमबेटका के शैल आश्रय, है ना, भीमबेटका के शैल आश्रय ये जो चीज़ दे रखा है, यानी जो अगर बात किया जाए तो कौन सा जो है विश्व धरोहर, विश्व धरोहर स्थल मध्य प्रदेश में नहीं है। तो बात किया जाए इसमें से राइट आंसर जो आपका होगा तो कहाँ से ये होगा? सूर्य मंदिर कोणार्क, ये कहाँ पर है? उड़ीसा में है, है ना, ये एमपी में नहीं है, सूर्य मंदिर कोणार्क। चलिए अगला क्वेश्चन, महात्मा गांधी के, महात्मा गांधी के प्रिय भजनों में से एक वैष्णव जन के रचयिता कौन है? महात्मा गांधी के प्रिय भजनों से एक वैष्णव जन, जो सबसे प्रसिद्ध हिंदू भजनों में से एक है, इसके रचयिता कौन है, है ना। तो कौन है ये? नरसिंह मेहता, है ना, नरसिंह मेहता, ऑप्शन नंबर तीन राइट। अगला question, PV Sindhu, PV Sindhu किस खेल से संबंधित हैं? पीवी सिंधु किस खेल से संबंधित हैं ये आपको बताना है। तो पीवी सिंधु किस खेल से संबंधित है? बैडमिंटन से, है ना, बैडमिंटन से। अगला क्वेश्चन, भारत छोड़ो आंदोलन किस वर्ष में प्रारंभ हुआ? तो भारत छोड़ो आंदोलन आपको पता होगा सन 1942 में, है ना। बंबई में अखिल भारतीय कांग्रेस कमेटी की बैठक में 8 अगस्त सन 1942 को भारत छोड़ो जो मूवमेंट था वो प्रस्ताव पारित किया गया था और 9 अगस्त 2013 को कांग्रेस, नौ नौ अगस्त सन उन्नीस सौ तेरह को जो है कांग्रेस पार्टी पर जो प्रतिबंध लगाया गया था और सभी लगभग प्रमुख नेताओं को बंदी बना लिया गया था।
लेकिन देश में विशाल जन आंदोलनकारी प्रक्रिया शुरू हो गई थी। क्या? भारत छोड़ो आंदोलन सन 1942 में। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य अंतर्राष्ट्रीय सीमा अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा नहीं करता है? तो कौन सा राज्य है जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा साझा नहीं करता? आपको पता होगा हरियाणा, है ना, हरियाणा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लें। मानव शरीर का कौन सा भाग ऑस्टियोपोरोसिस यानी अस्थि सुषुप्तता से प्रभावित होता है? मानव शरीर का कौन सा भाग अस्थि सुषुप्तता से प्रभावित होता है, ये आपको बताना है। तो कौन सा भाग है वो? हड्डियां, है ना, कौन सी हड्डियां? ऑप्शन नंबर तीन राइट आंसर होगा, हड्डियां, बोन्स। अगला क्वेश्चन, तेनालीराम किस राजा के दरबारी थे? तेनालीराम किस राजा के दरबारी थे, ये आपको बताना है। तो तेनालीराम विजयनगर साम्राज्य के महान शासक, है ना, कृष्णदेव राय, कृष्णदेव राय के क्या दरबारी थे। तीन नंबर इसमें राइट होगा, सही होगा। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्थान यूनेस्को की विश्व धरोहर नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा स्थान यूनेस्को की विश्व धरोहर नहीं है? तो कौन सा? राजगीर। ऑप्शन नंबर तीन सही है, राजगीर, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी पूरब से पश्चिम की ओर बहती है? तो पूरब से पश्चिम की ओर कौन सी नदी बहती है? ताप्ती नदी है। सभी नदियां पश्चिम के पूरब से ओर भागते बहती हैं, लेकिन ताप्ती, नर्मदा, है ना, ताप्ती, नर्मदा और माही, यानी पांच नदियां जो हैं वो जो है क्या पूरब से पश्चिम की तरफ बहती हैं। तो उनमें से ताप्ती एक नाम है, ऑप्शन नंबर एक राइट। चलिए अगला क्वेश्चन, हिंदुओं का पवित्र तीर्थ स्थल विष्णुपद मंदिर स्थित है, कहाँ पर स्थित है? जो हिंदुओं का एक पवित्र तीर्थ स्थल है विष्णुपद, ये मंदिर कहाँ पर स्थित है ये आपको बताना है। तो कहाँ पर स्थित है ये? गया में, है ना, गया में फल्गु नदी के किनारे बसा जो है ये विष्णुपद मंदिर, विष्णुपद मंदिर का निर्माण इंदौर की महारानी अहिल्याबाई ने ही इसका भी करवाया था, है ना। और इसी मंदिर के प्रांगण में अच्छे वट वृक्ष भी है, अच्छे वट वृक्ष भी इसी मंदिर के प्रांगण में है जो गया में है, तीर्थस्थल विष्णुपद हिंदुओं का। यहाँ से हम लोग दे लेते हैं कंप्यूटर के कुछ क्वेश्चन, है ना। कंप्यूटर के जैसा कि आप लोग जानते हैं प्रतियोगी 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 परीक्षाओं में कंप्यूटर से भी जो सामान्य अध्ययन से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो उसी श्रेणी में कंप्यूटर से क्वेश्चन है कि कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन किस रूप में स्टोर की जाती है। कंप्यूटर पर इंफॉर्मेशन किस रूप में स्टोर की जाती है? तो किस रूप में की जाती है वो? डिजिटल, है ना, डिजिटल रूप में की जाती है, ना कि हार्ड कॉपी के रूप में, डिजिटल डेटा के रूप में जो है इंफॉर्मेशन स्टोर की जाती है कंप्यूटर में। अगला क्वेश्चन है, सामान्यतः निम्नलिखित में से सर्वाधिक किस इनपुट डिवाइस का प्रयोग किया जाता है? हम लोग सर्वाधिक किन इनपुट डिवाइस का प्रयोग करते हैं ये आपको बताना है। तो कौन सी? माउस। क्या? माउस। चार नंबर ऑप्शन सही है। चलिए अगला क्वेश्चन ब्लैंक है, इसको फिल करना है। ब्लैंक उस निर्दिष्ट उपकरण का उल्लेख करता है जिसे इसकी अभिलक्षणता में वृद्धि करने के लिए कंप्यूटर से जोड़ा जा सकता है, है ना। तो कौन सा वह है ये आपको बताना है। क्या है? पेरिफेरल डिवाइस, है ना, पेरिफेरल डिवाइस। ऑप्शन नंबर दो राइट। पेरिफेरल डिवाइस जो है, अगर हम इसको जो है उपकरण का उल्लेख करता है जिसकी अभिलक्षणता में वृद्धि करने के लिए कंप्यूटर से जोड़ा जा सकता है। तो आप देख सकते हैं। और ये अगला क्वेश्चन है, सेलेक्टेड आइटम को कंप्यूटर से सेलेक्टेड आइटम को एक स्थान से दूसरे स्थान पर मूव करने के लिए आप निम्नलिखित में से किस कमांड का प्रयोग करते हैं? तो हम लोग क्या करते हैं, एक स्थान से दूसरे स्थान पर अगर हमें किसी चीज़ को ले जाना कंप्यूटर पर क्या करते हैं, उसको कॉपी करते हैं और फिर आगे ले जाकर पेस्ट कर देते हैं, है ना, कॉपी कर देते हैं और पेस्ट कर देते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ से यूएसबी, और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, इस जो है सीरीज का लास्ट क्वेश्चन है। आप देख सकते हैं यू सामान्य अध्ययन से कि यूएसबी का संक्षिप्त रूप है। यूएसबी क्या है? Universal serial bus, universal serial bus, ये यूएसबी का फुल फॉर्म है, है ना। तो ये मित्रों लगभग 40 से एबव क्वेश्चन थे जो आपके कंप्यूटर से, साथ में ज्योग्राफी से, हिस्ट्री से, इकोनॉमिक्स से, प्रत्येक क्षेत्र से क्वेश्चन थे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट थे, है ना। जो आपकी आगामी आने वाली 4 जनवरी और 10 जनवरी क्रमशः आपकी जूनियर असिस्टेंट और कंप्यूटर की परीक्षा के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। तो ठीक है, वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसे शेयर भी करें। जितने आपके व्हाट्सएप ग्रुप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, जितने भी एजुकेशनल ग्रुप हैं वहाँ इस वीडियो को शेयर कर सकते हैं बिना किसी परेशानी, बिना किसी दिक्कत के, है ना। तो ठीक है, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट किसी प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।